हाय दोस्तों, स्वागत है आपको अपने यूट्यूब चैनल result express पे आपका स्वागत है। अगर आप प्रथम बार इस चैनल पे आए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि वीडियो का अपडेट आपके पास मिलती रहे। तो चलिए आज हम आपको बताने वाले हैं कि CBSE की दसवीं CBSE की दसवीं कक्षा दसवीं कक्षा और बारहवीं कक्षा, CBSE की दसवीं कक्षा और बारहवीं कक्षा, बारहवीं की बोर्ड परीक्षा की DATE SHEET DATE SHEET को लेकर कुछ इंपॉर्टेंट नोटिस बताने वाले हैं, को लेकर बड़ा अपडेट आया है जो कि आपके सामने लेके आए हैं। इस महीने हो सकती है जारी, मतलब कि CBSE का DATE SHEET जो है किस महीने जारी होगी, इसी से रिलेटेड आपके लिए जो है इन्फॉर्मेशन लेके आए हैं। तो अभी तक आप सभी जितने भी बच्चे हैं दसवीं और बारहवीं के मेरे दोस्त आप इंतजार कर रहे हैं DATE SHEET का, तो सुनिए, देखिए, जानते हैं DATE SHEET कब जारी किया जाएगा। तो देखिए DATE SHEET के बारे में कुछ कहा गया है कि DATE SHEET जो आपका DATE SHEET जो जारी होगा, देखिए CBSE केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड का, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड का जो है DATE SHEET जो आप टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के हैं, CBSE लेटेस्ट न्यूज, मतलब CBSE अगर लेटेस्ट न्यूज पाना चाहते हैं तो आप अपने इस चैनल result express को सब्सक्राइब कर लीजिए लेटेस्ट न्यूज पाने के लिए। तो देखिए, तो चलते हैं कि आपका जो DATE SHEET कब आने वाला है। तो देखिए आपका DATE SHEET जो आएगा तो CBSE board 2021 exam 2021 date sheet update, date sheet के बारे में जो है अपडेट किया गया है कि DATE SHEET कब निकलेगा। तो CBSE बोर्ड ने बोर्ड CBSE ने बोर्ड परीक्षाओं की तारीख का ऐलान हाल ही में कर दिया है, कर दिया था, ठीक है। हालांकि date sheet CBSE board exam date sheet का इंतजार अब भी जारी है। इससे पहले आपको हम बताना चाहते हैं कि इससे पहले CBSE के मतलब ऑफिशियल वेबसाइट पे नहीं, बट एक ऐसा ही एक DATE SHEET जो मतलब वायरल हो रहा था, वो DATE SHEET गलत था। हम वो उस DATE SHEET के बारे में भी वीडियो बना चुके हैं, आप देख सकते हैं, उस वीडियो को लिंक में दे देंगे। देखिए इस साल CBSE की मतलब माने को इस साल माने तो इस साल की CBSE 10वीं और 12वीं की बोर्ड परीक्षा बोर्ड परीक्षा 4 मई से शुरू होगी। इस साल जो है 4 मई से एग्जाम जो है 4 मई से एग्जाम शुरू होगी, 4 मई से, ठीक, और 10 जून तक चलेगी। 4 मई से लेकर 4 मई से लेकर 10 जून तक चलेगी एग्जाम। इसका तो नोटिफिकेशन मिल चुका होगा आप लोगों को। अल, इसके इसके अलावा प्रैक्टिकल परीक्षाएं 1 मार्च से होगी और CBSE की प्रैक्टिकल परीक्षाएं जो है 1 मार्च से आयोजित होगी, 1 मार्च से शुरू होगी। शिक्षा मंत्री education minister Ramesh pokhriyal ने हाल ही में हाल ही में बोर्ड परीक्षा हाल ही में बोर्ड परीक्षा एग्जाम इतना की तारीखों का ऐलान किया था। तो बोर्ड परीक्षा की तारीखों का ऐलान कर दिया है CBSE Ramesh pokhriyal ने, लेकिन अभी तक ये अपडेट नहीं आया है कि एग्जाम DATE SHEET का मतलब कब रिलीज होगा। तो देखिए एग्जाम DATE SHEET को लेकर वहीं बड़ी बो, वहीं बोर्ड परीक्षा की DATE SHEET को लेकर कयासों का दौर भी जारी है। ऐसे उम्मीद की जारी है की जारी जारी है कि केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी CBSE 35 से 40 दिन बाद DATE SHEET जारी कर सकता है। मतलब कि अभी आप लोगों के पास बहुत सुनहरा अवसर है कि 35-40 दिन तक आप आराम से पढ़िए, अभी तक कोई DATE SHEET नहीं आने वाला है कि मतलब कब किसका मतलब एग्जाम होगा। आमतौर पर यह देखा गया है कि CBSE परीक्षा शुरू होने से लगभग दो, दो महीने पहले DATE SHEET जारी करता रहा है, मतलब करता रहा है। ऐसा देखा गया है कि CBSE जो है 2 महीने पहले, मतलब CBSE एग्जाम से two month two month before two month before जो है ये DATE SHEET जारी करता है। लेकिन इस बार आपको देखते हैं कि इस बार जो बोला जा रहा है कि 30 से मतलब 30 से 35 दिन के अंदर आपका जो, या 35 से 40 दिन के अंदर लगभग में आपका DATE SHEET जारी हो जाएगा, ठीक है। तो अब देखते हैं कि पिछले साल मतलब कि पिछले साल कितने दिन पहले, मतलब पिछले साल जो है कितने दिन पहले DATE SHEET जारी किया गया है उसके बारे में आपको हम बता देते हैं। देखिए बीते साल की बात करें तो बीते साल मतलब पिछले साल की बात करें तो बोर्ड परीक्षाएं 15 फरवरी 2020 से आयोजित किया गया था, को आयोजित किया गया था, शुरू होनी थी होनी थी। इसके लिए बोर्ड ने नवंबर 2019 में DATE SHEET जारी कर दी थी। मतलब इतना दिन पहले 2019 में DATE SHEET जारी कर दी थी। एक्सपर्ट बताते हैं कि अगर इस ट्रेड को ही फॉलो किया जाता है तो मार्च में बोर्ड परीक्षा की DATE SHEET मतलब board exam 2021 की DATE SHEET जारी होगी जारी होगी। तो अगर आपको इतना तक अगर अच्छा लगे तो कृपया हमारे आप अपने चैनल प्लीज़ आप अपने चैनल result express को result express को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको नीचे में इसी रेड कलर का बेल आइकन बटन दिखता होगा, उसको भी दबा लीजिए और result express मतलब सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आगे देखिए, उत्तर बीते सोमवार को शिक्षा मंत्री Ramesh pokhriyal, सोमवार को जो शिक्षा मंत्री लाइव आए थे Ramesh pokhriyal ने कहा था कि छात्रों को केवल अपने CBSE बोर्ड परीक्षा, CBSE बोर्ड के पाठ्यक्रम 2021 पर आधारित अन्य परीक्षाओं के लिए संशोधित पाठ्यक्रम का अध्ययन करना होगा। मतलब जेई और नीट जैसी प्रतियोगी परीक्षा में भी केवल उसी भाग से पूछे जाएंगे, मतलब कि जिस भाग से जेई और नीट जेई और नीट के जो परीक्षा होंगे CBSE बोर्ड के अलावे, ठीक उसी उसी पाठ्यक्रम से पूछा जाएगा, मतलब CBSE के उसी पाठ्यक्रम से पूछा जाएगा जो कि आप पढ़ चुके हैं, मतलब कि आप उस आपका आपके सिलेबस में है। ठीक उसी तरह आपका जो ये जो सिलेबस है उसी से पूछा जाएगा और आप जो अभी जो एग्जाम में देने वाले हैं CBSE के बोर्ड से, उसी से रिलेटेड जेई मेन और जेई मेन और नीट का क्वेश्चन जो है रिलेटेड उसी से क्वेश्चन रहेगा। तब पर भी आप कुछ अलग राइटर का भी पब्लिकेशन का भी पढ़ सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो थैंक्स, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जिसमें आपके लिए लेके आते हैं कि DATE SHEET. तो इतना के लिए थैंक्स, जय हिंद।